हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? अगर आप लोग हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकॉन को दबा दे। लास्ट एपिसोड की एंड में हमने देखा था येजून उस लड़की को कहता है, वास्तव में चार साल पहले मैंने ही क्वंजी को उन लोगों से बचाया था, लेकिन तुम तो उसकी बॉडीगार्ड हो, तुम कहाँ गायब थे? Episode 6 की शुरुआत में वो लड़की येजून को कह रही होती है, जब क्वंजी किडनैप्ड हुआ उस समय मुझे बहकाया गया था, इसलिए मैं समय पर नहीं पहुंच पाया, लेकिन तुम तुमने उस सिचुएशन में उसका फायदा उठाया। येजून उसे कहता है, तो तुम मुझे ये नहीं कहोगे कि ये सब पहले किसने शुरू किया था? लड़की चिल्लाकर कहती है, बकवास बातें बंद करो, अपने आप को देखो, सिस्टर क्वंजी तुम्हारे साथ कभी भी कुछ भी रिलेशनशिप नहीं रखेगा। येजून कहता है, मैं सच में तुम जैसे लोगों को पसंद करता हूँ, क्योंकि एक बार जब कोई परेशानी होती है तुम सिर्फ यह जानते हो कि खुद की शांति के लिए दूसरे लोगों का कैसे मुश्किल बढ़ाया जाए। जब तुम क्वंजी के लिए इतना दुखी और गुस्सा महसूस करते हो, मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ, उस दिन तुमने क्वंजी की हेल्प करने के लिए कोशिश क्यों नहीं की? फिर अब क्यों? तब से तुमने क्या किया है? वह घटना बहुत पहले हुई थी, क्या तुम्हें पता चला कि मास्टरमाइंड कौन था? क्या तुम्हें कोई सुराग मिला? यह बात सुनकर वो लड़की घबरा जाता है और कुछ बोल नहीं पाता। फिर येजून कहता है, तुम्हें देखकर लगता है तुमने कुछ ठीक नहीं किया। गाइस, मैं उस लड़की की नाम बता देता हूँ, लड़की की नाम यान लिंग है। यानलिंग जोर से चिल्ला के कहती है, तुम्हारे वजह से क्वंजी अपनी वर्जिनिटी खो दी, फिर भी तुम मुझसे सवाल करने की हिम्मत करते हो। अगर तुम नुवान नुवान के डैड नहीं होते तो मैं तुम्हें तब तक मारते रहूंगा जब तक तुम दया की भीख नहीं मांगते। येजून दूसरी तरफ घूम के कहता है, तुम गलत हो। यानलिंग कहती है, मैंने सुना है कि तुम बैंकरप्ट हो गए हो और तुम्हारे पास अब पैसे नहीं है, तो तुम नुवान नुवान को कैसे संभालोगे? ओह, यह सही है, मुझे याद आया कि पहले तुम एक गॉड बनने के लिए ट्रेनिंग में थे, क्या तुम पैसे कमाने के लिए एक कलाकार बन गए हो? दूसरी तरफ हम येजून को देखते हैं जो आराम से अपना बुक पढ़ रहा होता है। यानलिंग उसे क्या कह रहा है उसे कोई भी फर्क नहीं पड़ता, वो बस उसे इग्नोर कर रहा होता है। यह देखकर यानलिंग येजून को गुस्से से कहती है, क्या तुम बहरे हो? मैं तुमसे बात कर रहा हूँ। उसके बाद हम देखते हैं एक दरवाजा खोलता है, कोई कहती है बास करो यानलिंग, ये बहुत हुआ। और हम लोग देखते हैं कि वो क्वंजी होती है। यानलिंग क्वंजी को देखकर और कुछ कह नहीं पाता। क्वंजी येजून को कहती है, इस बार मैं जल्दबाजी में आ गया, मुझे पता चला तुम्हारे फैमिली की सिचुएशन के बारे में। मैं अंकल और आंटी को बाद में प्रणाम करने जाऊंगा, लेकिन फ्यूचर के लिए तुम्हारा क्या प्लान है? येजून कहता है, मेरे पास हाथ और पैर हैं, मैं फेंगशुई को जानता हूँ और मुझे पता है कि इस दुनिया में भाग्य कैसे बताना है। ऐसी कई चीजें हैं जो मैं कर सकता हूँ, तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। यह बात सुनकर क्वंजी अपनी मन में सोचता है, मैं इमेजिन नहीं कर सकती कि वो इतने साल बाद थोड़ा भी नहीं बदला है।
उसके बाद वो येजून को कहती है, यह लो टेन मिलियन, इसे लेकर एक घर खरीद लेना और जो पैसे बच जाएंगे उसे अच्छे से इस्तेमाल करना। मैं नहीं चाहता जो सब तुम अब सफर कर रहे हो उसे नुवान नुवान करे। येजून कहता है, thank you, लेकिन मुझे यह नहीं चाहिए। मेरे पास नुवान नुवान को संभलने के लिए कैपेबिलिटी है। मैं उसे वह सब कुछ दूंगा जो वो चाहती है। उसकी लाइफस्टाइल को कोई कुछ भी नहीं कर सकता। यानलिंग कहती है, तुम अपने आप को इतना अच्छा मत समझो, हम लोग तुम्हारी जीवन की परवाह नहीं करते, लेकिन हम नुवान नुवान को सड़कों पर सोने के लिए उसे तुम्हारे पीछे नहीं आने दे सकते। येजून यानलिंग को कहता है, मैंने पहले से ही एक घर खरीद लिया है, मैं वहां कभी भी नुवान नुवान को ला सकता हूँ। यानलिंग कहती है, तुम एक अनरीजनेबल आदमी हो। उसके बाद हम क्यूट सी नुवान नुवान को देखते हैं जो अपनी नींद से उठकर बाहर आ जाती है। जब वो अपनी सामने येजून को देखता है तो वो बहुत खुश हो जाती है और डैडी डैडी कहने लगती है। उसके बाद येजून उसके पास आ जाता है और कहता है, हाँ मैं आपकी डैड हूँ, क्या हम कल नहीं मिले थे? और इसी के साथ हमारा Episode 6 खत्म होता है।